सात कंटेस्टेंट जो इस वक्त घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हुए हैं, आपको बता दें कि इनका CLOSING VOTING TREND पूरी तरह से सामने आ चुका है और ये भी पूरी तरह से क्लियर हो चुका है कि आज Salman Khan कौन से कंटेस्टेंट को बिग बॉस के घर से बाहर करने वाले हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि CLOSING VOTING TREND में बहुत बड़ा उलटफेर देखने को मिला है। ऐसा उलटफेर जिसको सुनने के बाद आप भी हैरान रहने वाले हैं। क्या है CLOSING VOTING TREND, कौन सा कंटेस्टेंट किस नंबर पर है, कौन है आगे कौन है पीछे, चलिए आपको बताते हैं। लेकिन चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें, साथ में आपको बता दें वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सात कंटेस्टेंट जिनका नाम नॉमिनेशन में है वो हैं Arfeen Khan, अगला नाम है Shehzada Dhami, तीसरा नाम है Shilpa Shirodkar जो कि नॉमिनेट हैं, Alice Kaushik भी नॉमिनेट थी, श्रुतिका का नाम भी नॉमिनेशन में था, Esha Singh भी नॉमिनेट थी और Avinash Mishra भी नॉमिनेट थे। तो इन सात कंटेस्टेंट को जनता ने जमकर वोटिंग की है। तो चलिए बात करते हैं कौन सा कंटेस्टेंट किस नंबर पर है। तो सबसे पहले नंबर पर यानी जिस कंटेस्टेंट को सबसे ज्यादा वोट मिल रहे हैं और वो हैं Avinash Mishra. जी हां, CLOSING VOTING TREND के हिसाब से वोटिंग लाइन जो क्लोज हुई है उसके बाद गिनती के बाद Avinash Mishra वोटिंग के मामले में पहले नंबर पर रहे हैं। बात करें दूसरे नाम की, दूसरे नंबर पर हैं Esha Singh. जी हां, अविनाश की ही दोस्त ईशा वोटिंग के मामले में अविनाश से थोड़ा सा पीछे है और दूसरे नंबर पर बनी हुई हैं। तीसरे नंबर पर नाम सुनकर आप काफ़ी ज़्यादा दंग रहने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा हैरान रहने वाले हैं, क्योंकि तीसरे नंबर पर हैं श्रुतिका। श्रुतिका की वोटिंग में एक बड़ा उलटफेर देखने को मिला है, क्योंकि जब ओपनिंग वोटिंग ट्रेंड आया था, जब वोटिंग की शुरुआत हुई थी, तो श्रुतिका पहले नंबर पर थी, उन्हें जमकर वोट मिले थे। लेकिन अब CLOSING VOTING TREND के हिसाब से श्रुतिका जो है वो तीसरे नंबर पर खिसक कर चली गई हैं। बात करते हैं अगले नाम की, चौथे नंबर पर कौन है, तो वो हैं Alice Kaushik. Alice Kaushik को भी अच्छे खासे वोट मिल रहे हैं और उन्हें भी कोई भी खतरा नहीं है, वो बिग बॉस के घर से बाहर नहीं होने वाली हैं। अब बारी आती है पांचवें नंबर के कंटेस्टेंट की। पांचवें नंबर पर कौन है, तो मैं आपको बता दूं कि पांचवें नंबर पर और नहीं बल्कि Shilpa Shirodkar हैं। Shilpa Shirodkar को भी अच्छे खासे वोट मिलते हुए नजर आ रहे हैं, वो भी घर से बेघर नहीं होने वाली हैं क्योंकि पांचवें नंबर पर हैं। बात करें छठे नंबर की, छठे पर हैं Shehzada Dhami. जी हाँ, Shehzada Dhami पूरी तरह से खतरे में बने हुए थे और आखिरी वक्त पर कुछ वोट उन्हें मिले हैं जिसकी वजह से वो छठे नंबर पर आए हैं। लेकिन Shehzada Dhami सातवें नंबर पर भी हो सकते थे, वो एलिमिनेट भी हो सकते थे बिग बॉस के घर से। चलिए बात करते हैं आखिरी नंबर की, जिन्हें सबसे कम वोट मिले हैं तो वो हैं Arfeen Khan. सबसे कम वोट Arfeen Khan को मिले हैं और खबरों की माने तो अब आज Arfeen Khan बिग बॉस के घर से बाहर हो सकते हैं। जी हां, आपको बता दें कि Arfeen Khan अगर वोटिंग के आधार पर एलिमिनेशन हुआ तो अरफीन का पत्ता साफ हो जाएगा। ऐसे में आपका क्या मानना है कमेंट करें और ऐसी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।